नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP Technical Study चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Electrician theory के 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो सभी टेक्निकल एग्जामों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, और दोस्तों आपको बता दूं कि वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, एच आर सी फ्यूज के फ्यूजिंग कारक क्या है? ऑप्शन है दो पॉइंट शून्य, एक पॉइंट सात, एक पॉइंट चार, एक पॉइंट एक। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा एक पॉइंट एक। एच आर सी फ्यूज का फ्यूजिंग कारक होता है एक पॉइंट एक। और दोस्तों एच आर सी फ्यूज का फुल फॉर्म बता दूं कि हाई रप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज होता है, हाई रप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, फ्यूज का कार्य है। ऑप्शन है वोल्टेज को रोकना, धारा को रोकना, धारा को कम करना या ये सभी। तो दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर होगा धारा को रोकना। वोल्ट फ्यूज का मुख्य कार्य होता है उच्च धारा को रोकना। अगला क्वेश्चन है, रिले का मुख्य कार्य है। ऑप्शन है फॉल्ट को अलग करना, फॉल्ट को ढूंढना, फॉल्ट होने से रोकना या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर होगा रिले का मुख्य कार्य होता है फॉल्ट को ढूंढना। हमेशा फॉल्ट को ढूंढना रिले का मुख्य कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षा युक्ति किसी उपकरण को किसके विरुद्ध सुरक्षा प्रदान करती है? ऑप्शन है अतिभार, लघुपथ, विद्युत झटका या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों आपको बता दूं कि कोई भी सुरक्षा युक्ति उपरोक्त सभी अर्थात अतिभार, लघुपथ, विद्युत झटका सभी के लिए, सभी के विरुद्ध सुरक्षा प्रदान करती है। तो इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कम क्षमता वाली डीसी मशीन की योक किसकी बनाई जाती है? ऑप्शन है कास्ट आयरन, एल्यूमिनियम, पीतल या फैब्रिकेटेड। तो दोस्तों इसमें करेक्ट होगा कास्ट आयरन। और उच्च क्षमता वाली डीसी मशीन की योक हमेशा कास्ट स्टील की बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, उच्च सम-, उच्चतम दक्षता प्राप्त करने के लिए डीसी जनित्र में ब्रशों को रखना चाहिए। ऑप्शन है ज्यामितीय उदासीन अक्ष पर, चुंबकीय उदासीन अक्ष पर, जीएनए तथा एमएनए के बीच में या कहीं भी। तो इसमें करेक्ट आंसर होगा चुंबकीय उदासीन अक्ष पर। किस पर? चुंबकीय उदासीन अक्ष पर। अगला क्वेश्चन है, डीसी जनित्र की दक्षता होती है। ऑप्शन है साठ से अस्सी परसेंट तक, सत्तर से अस्सी परसेंट तक, पिचासी से पचानवे परसेंट तक या सौ परसेंट। तो इसमें होगा, इसमें राइट आंसर होगा पिचासी से पचानवे परसेंट तक डीसी जनित्र की दक्षता हमेशा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लंबे शंट कंपाउंड जनरेटर में निर्मित वोल्टेज 400 वोल्ट है, फील्ड शंट रेजिस्टेंस 80 ओम है, शंट फील्ड करंट की मतगणना कीजिए। तो दोस्तों इसमें पूछ रहा है विद्युत धारा, तो विद्युत धारा ज्ञात करने का सूत्र होता है V बटा आर, अर्थात वोल्टेज बटे प्रतिरोध। तो दोस्तों वोल्टेज दे रखा है 400 वोल्टेज और प्रतिरोध दे रखा है 80 ओम, तो जीरो से जीरो कैंसिल, आठ पंजे चालीस, तो अर्थात पाँच एम्पियर धारा होगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपाउंडेड डीसी जनरेटर का एक उपयोग है। ऑप्शन है इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए, वेल्डिंग जनरेटर के लिए, स्ट्रीट लाइट के लिए या रेलवे के लिए। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ये, अर्थात इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए डीसी कंपाउंड डीसी जनरेटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर की रेटिंग की जाती है। ऑप्शन है वाट से, किलोवाट में, एम्पियर में या इनमें से कोई नहीं। तो इस इसका राइट आंसर हो जाएगा किलो वाट में, किलो वाट में अर्थात के डब्ल्यू में। अगला क्वेश्चन है, डीसी शंट मोटर का उपयोग नी, नीचे लिखे निम्न प्रयोगों में से किसमें होता है? विद्युत ट्राम या ट्रेन में, विद्युत ओएसटी या क्रेन में, उच्च प्रारंभिक टॉर्क के साथ, मशीन उपकरण ड्राइव के साथ। तो दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, अर्थात मशीन उपकरण ड्राइव के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक डीसी मोटर का लोड और फ्लक्स अचल और प्रायोगिक वोल्टेज को पाँच परसेंट बढ़ाते हैं तो जो आर्मेचर के बीच में है तो गति मोटर की गति होगी। ऑप्शन है पाँच परसेंट बढ़ जाएगी, पाँच परसेंट घट जाएगी, कोई बदलाव नहीं होगा या अनंत हो जाएगी। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा पाँच परसेंट गति भी बढ़ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिफ्ट में कौन सी मोटर प्रयोग में ली जाती है? ऑप्शन है DC shunt motor, DC series motor, cumulative compound DC motor, differential compound DC motor. तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा डीसी सीरीज मोटर, हमेशा लिफ्ट में प्रयोग ली जाती है। अगला क्वेश्चन है, अक्ष के परित मोड़ने या मरोड़ने बल आघूर्ण को कहा जाता है। ऑप्शन है गति, संवेग, टॉर्क या वेग। तो दोस्तों इसमें राइट हो जाएगा टॉर्क। बलाघूर्ण को क्या कहा जाता है? टॉर्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कौन सा नियम डीसी मोटर में कंडक्टर की गति की दिशा की पहचान करने के लिए लागू किया जाता है? ऑप्शन है फ्लेमिंग दाएं हाथ का नियम, फ्लेमिंग बाएं हाथ का नियम, कोरक स्क्रू नियम, दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम। तो दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्लेमिंग बाएं हाथ का नियम, फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम मोटर की कंडक्टर की गति का पहचान करने के लिए बाएं हाथ का नियम का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, डीसी मोटर का बैक ईएमएफ की गणना करने के लिए सूत्र क्या होगा? तो दोस्तों इसके लिए सूत्र होगा सी, अर्थात बैक ईएमएफ बराबर वी माइनस आर्मेचर धारा गुणा आर्मेचर प्रतिरोध, अर्थात सी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, डीसी थ्री पॉइंट स्टार्टर के हैंडल को चालू अवस्था में अपने पास चिपकाए रखती है। ऑप्शन है एनवीसी, ओएलसी, यूरे का तार, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एनवीसी। दोस्तों एनवीसी का फुल फॉर्म बता दूं, no volt coil, no volt coil. अगला क्वेश्चन है, यदि कोई डीसी शंट मोटर लोड रहित अवस्था में कार्यरत है और उसकी फील्ड वाइंडिंग ओपन सर्किट हो जाए तो क्या होगा? ऑप्शन है मोटर रुक जाएगी, मोटर के आर्मेचर वाइंडिंग जल जाएगी, मोटर शोर पैदा करने लगेगी, मोटर की घूर्णन गति उच्च हो जाएगी। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा मोटर की घूर्णन गति उच्च हो जाएगी अगर शंट मोटर है तो। अर्थात अगर इसके जगह डीसी सीरीज मोटर होती तो यह मोटर इसमें ये करेक्ट हो जाता, लेकिन इसमें शंट होने के कारण मोटर की गति उच्च हो जाएगी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी कार्यरत डीसी सीरीज मोटर की फील्ड वाइंडिंग अचानक ओपन सर्किट हो जाए तो क्या होगा? दोस्तों मैंने अभी बताया था इससे पहले वाले क्वेश्चन में कि अगर डीसी सीरीज मोटर होगी तो मोटर की गति रुक जाएगी, अर्थात मोटर रुक जाएगी, तो इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, गीजर में फ्यूज बार बार उड़ रहा है, कारण बताइए। ऑप्शन है थर्मोस्टेट के आसपास लीकेज, थर्मोस्टेट सेटिंग बहुत कम है, हीटिंग एलिमेंट का सतह से टच होना, या थर्मोस्टेट सेटिंग बहुत अधिक है। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी, अर्थात हीटिंग एलिमेंट का सतह से टच होना यही एक मुख्य कारण है कि गीजर में फ्यूज बार बार उड़ रहा है, अर्थात पिघल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्किट ब्रेकर में अधिकतम ऊर्जा जिसे फॉल्ट होने पर सर्किट ब्रेकर आसानी से बाधित कर सकता है उसे कहा जाता है। तो दोस्तों उसे कहा जाता है रप्चरिंग सप्ताह, रप्चरिंग क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत हीटर की कनेक्टिंग लीड में किस पदार्थ का इंसुलेटिंग सामग्री प्रयोग होता है? ऑप्शन है बैकेलाइट पदार्थ, पोर्सलिन पदार्थ, रबड़ पदार्थ, एस्बेस्टस पदार्थ। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पोर्सलिन पदार्थ, अर्थात बी करेक्ट हो जाएगा। विद्युत हीटर की कनेक्टिंग लीड में पोर्सलिन का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पीक बार संयंत्र कार्यरत होते हैं। ऑप्शन है निम्न लोड गुणक पर, उच्च लोड गुणक पर, मध्यम लोड गुणक पर, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा निम्न लोड गुणक पर। पीक बार संयंत्र हमेशा निम्न लोड गुणक पर कार्यरत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ईंधन सेल किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो वह हमेशा एक ईंधन सेल रासायनिक ऊर्जा को हमेशा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्मिस्टर का प्रतिरोध तापमान में वृद्धि से होता है, तो यह बढ़ता है, घटता है, नियत रहता है या शून्य हो जाता है। तो दोस्तों इसमें से बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, थर्मिस्टर का प्रतिरोध तापमान वृद्धि से घटता है। अगला क्वेश्चन है, कंट्रोल सर्किट में उपयोग होने वाले कंट्रोल ट्रांसफार्मर का रेगुलेशन किससे अधिक नहीं होना चाहिए? ऑप्शन है एक परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट या दस परसेंट। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पाँच परसेंट। कंट्रोल सर्किट में उपयोग होने वाले कंट्रोल ट्रांसफार्मर का रेगुलेशन हमेशा पाँच परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, तापीय विद्युत प्लांट में, तापीय बिजली प्लांट में प्रयुक्त होने वाले कोयले में राख की मात्रा होती है, तो राख की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? ऑप्शन है पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट या जीरो परसेंट। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बीस परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी थर्मल पावर प्लांट की दक्षता करीब होती है? ऑप्शन है सौ परसेंट, पिचासी परसेंट, अस्सी परसेंट या पैंतीस परसेंट। तो इसका करेक्ट आंसर होगा पैंतीस परसेंट। किसी भी थर्मल पावर प्लांट की दक्षता करीब पैंतीस परसेंट के आसपास होती है।
भारत में ऑपरेटिंग आवृत्ति होती है, भारत में 50 हर्ट्ज ऑपरेटिंग आवृत्ति होती है, इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन है, जब दो ट्रांसफार्मर समानांतर में चल रहे हैं, काम कर रहे हैं, तो वे किसके आधार पर लोड बांटेंगे? तो ऑप्शन है लीकेज रिएक्टेंस, चुंबकीय धारा, प्रति इकाई प्रतिबाधा या केवीए रेटिंग। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा KVA rating, kilo volt ampere rating. दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके बताना है। तो यह क्वेश्चन है, खुला परिपथ परीक्षण द्वारा किसका मान ज्ञात किया जाता है? ऑप्शन है आयरन लॉस, कॉपर लॉस, यांत्रिक हानि या विद्युत हानि। तो कमेंट करके इसका आंसर दीजिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आगे के सभी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें। Thanks for watching.